गैस हम उमारे डे टुडे लाइप में इस प्रकर की छोड़ी छोड़ी सेंटेंस की बहुत यूज करते हैं जहां पर हम कहते हैं कि वो रूते रूते हसने लगी मेरी वहन पढ़ते पढ़ते मोबाइल देख रही है नहाते रहाते रहूल गाना गा रहा था गैस इस प्रकर की सेंटेंस को हम हिंदी में तो बड़ी आसानी से बोल लेते हैं बड़ी से इंग्लिस में कैसे कहेंगे क्या आपको पता है गैस अगर आपको नहीं पता तो आप बिल्कुल भी टेंशन मत लेजी कि आज के स्पीजे में हम इन सेंटेंस को इंग्लिस में सिखे चलिए सबसे पहले इसकी स्ट्रक्चिर जान लए पहले आपको यूज कर देनी है सब्जेक्ट इसके बाद है पिंबर के बाद आपको यूज कर देने वाइल के बाद वरके साथ आई एंज फर्म यानी फोर्थ पर अर लास्ट में अधर बार्स चलिए कुछ एक जांप लगत आपको यूज कर और विच्छ से क्लियर हो जाए वह थे रोने लगा देखें इस परकार के संट्रेंस को समझना बहुत ज़रूरी यह थे हस्टे रोने लगा चु कंपलेट फार्ट है वह रोने लगा उसका हम पहले लिख देते हैं जैसे की यहां पर चुक्लीट पार्ट है के दोरान बरो नहीं के लएक उसका माध में लिखेंगे वाइल के साथ वांट इंजी फाम क्या इंजी फाम जैसे हम लिख देंगे वां लाफिंगे सो मरा कंपलेट सिंटें सहे का ही बींआ टु टु- furnace यहीं एरे क्लिए इसे हम कहेंगे while studying शो हमारा complete sentence हो जाएगा My sister is watching more while while studying My sister is watching more while while studying मेरी friend खाते खाते बात करती है My friend talks while eating My friend talks while eating नहाते नहाते राहूल गाना गारा था राहूल was singing a song while bathing मेरे भाई सोते सोते खराटे लेते है My brother snores while sleeping वो रोते रोते हसने लगी She began to laugh while crying She began to laugh while crying क्विब य्य में